जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online job help में। दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो में ओनली फॉर ओनली बात करने वाला हूँ। काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सर आपने हमारे लिए आवाज़ नहीं उठाई। देखो, सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि इंडियन एयरफोर्स को यहाँ पे सोच समझकर काम करना चाहिए था। ज़्यादा अपवाद तो नहीं है, लेकिन कुछ जो ये फर्जी हुए हैं चार से पाँच या छः सात जितने भी हैं, तो वो होने नहीं चाहिए थे मेरे हिसाब से, ठीक है। तो जिसने भी कैंडिडेट्स ने फॉर्म फिलअप किए हैं तो उन पे देखो अभी उन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट फिलअप करके, जैसे पापा की परी नरेंद्र मोदी और जो भी ऐसे वैसे बहुत सारे नाम है, ठीक है। तो गाइज इस तरीके से क्या है कि उनको नहीं करना चाहिए। एम एस धोनी है, इस तरीके से बहुत सारे नाम देखने को मिले हैं। तो गाइज इंडियन एयरफोर्स को मतलब ये नहीं करना चाहिए था कि ऐसे नहीं है कि यदि बच्चे फीस पे नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है। और एक बात बता देना चाहता हूँ, ध्यान से कान खोल के सुनना, इंपॉर्टेंट बात है ये। अब रैली के लिए जो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन हुआ है और आपका ऑनलाइन फॉर्म का भी रजिस्ट्रेशन होता है तो डॉक्यूमेंट मैच नहीं कराते हैं। अब देखो आपसे जो डॉक्यूमेंट मांगे गए थे बस एक नॉर्मल सिंपल सा क्या था आपका एक रजिस्ट्रेशन था और सब कुछ उसमें फिलअप कर देना था। तो इस तरीके से कोई भी डॉक्यूमेंट्स है वो इसमें फिलअप कर कर सकता है और अपना जो है रजिस्ट्रेशन कर सकता था, ठीक है। तो इसके हिसाब से ये नहीं है कि इंडियन एयरफोर्स उसको देखे बिना ही आ, क्योंकि मार्कशीट मांगा है तो इसके हिसाब से मार्कशीट आपने मांगा है, फिर क्या ज़रूरत थी मार्कशीट मांगने की, डायरेक्ट ही अपने बुला लेते हैं या अपने हिसाब से shortlisted कर देते, लेकिन ऐसा नहीं किया इंडियन एयरफोर्स ने। इंडियन एयरफोर्स ने क्या देखा है आपका बस उसी के लिए एक अलग कॉलम बना दिया, जैसे कि यहाँ पे परसेंटेज डाल देना बेटा, और यहाँ पे क्या डाल देना अपना इंग्लिश में नंबर डाल देना, और आपका जो भी है स्टेट है और आपका डिस्ट्रिक्ट डाल देना, नेम वगैरह वो तो डिटेल डालनी डालनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस करा के हम अपना एडमिट कार्ड यहाँ पे जो भी परसेंटेज के हिसाब से दे देंगे। तो कैंडिडेट्स को ये मतलब संतुष्टिजनक यहाँ पे अच्छी तरीके से इन्होंने कहीं सही काम नहीं किया है मेरे अकॉर्डिंग जो, ठीक है। और सभी स्टूडेंट का यही मानना है। अब देखो कट ऑफ जितनी जानी थी आ, मतलब जा सकती थी, हमें कोई उससे एतराज़ नहीं है, लेकिन जो यहाँ पे फर्जी काम हुआ है, जैसे पापा की परी हो गया, खलीफा वगैरह कुछ ऐसे नाम है, एम एस धोनी है, नरेंद्र मोदी है, ऐसे ही बहुत सारे फर्जी जो फॉर्म फिलअप किए उनका क्या रोल है। मतलब इंडियन एयरफोर्स बस इतना ही काम कर सकती है कि मतलब जैसे उनका जो कर्मचारी काम करने वाले हैं उनका परसेंटेज देखा, चले चलो मतलब कोई भी हो, कोई भी कैंडिडेट्स हो उसका एडमिट कार्ड हम देंगे परसेंटेज के बेस पे, हमें पता नहीं है। अब वो पापा की परी कहाँ से लेके आएंगे मुझे ये समझ में नहीं आ रहा अभी तक एग्जाम के अंदर। तो दोस्तों इंडियन एयरफोर्स को ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था। आप ऑफिशियली जो पीडीएफ है उसमें चेक कर सकते हैं, ठीक है। मैं अभी वेबसाइट पे हूँ, ये अपडेट ये बोला गया है कि अपने डॉक्यूमेंट वगैरह एडमिट कार्ड लेके आए वाली है। और जो आप देख रहे हैं ना, ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं लिस्ट, ठीक है। यहाँ से ये डाउनलोड की गई है, वो फर्जी नहीं है। आप इसमें संतुष्टिजनक अच्छी तरीके से देखें, ऑफिशियली वेबसाइट से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने तो पहले।
है। तो मेरा कहने का तात्पर्य यही है कि आपको ये फर्जी नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो कैंडिडेट्स का नाम वगैरह जिसने फॉर्म फिलअप करने में फर्जी काम किया है उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि कम से कम पाँच सात उनका तो मतलब सीट खराब हो गया ना, तो उसकी वजह से। तो ऐसे मजाक नहीं बनाना चाहिए स्टूडेंट्स का, या मतलब उस पर कार्रवाई करनी चाहिए। तो यही कहने का अर्थ है गाइज। और यदि आप कहें तो ट्विटर पे इसको सचेत करने के लिए इंडियन एयरफोर्स को आप कह सकते हैं। तो जो भी आपको ट्रेन चलाना है, एक कोई ट्वीट करना है तो उसके माध्यम से हम कर सकते हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप जरूर बताएं, हम आपके बिल्कुल साथ हैं। अभी आपको मैं प्रूफ के तौर पर दिखाने वाला हूँ, पहले भी मैं बता चुका हूँ कि ये प्रॉब्लम आई है और ये प्रोसेस हुआ है, ठीक है। तो बार बार में कोई वीडियो का रिपीटेशन या कोई ऐसा झंझट नहीं है और मैं ना ऐसा करना चाहता हूँ, ठीक है। लेकिन आपने काफ़ी कमेंट किया है तो उसकी वजह से ये वीडियो दोबारा से मुझे बनाना पड़ रहा है। देखो गाइस, ये आपकी जो लिस्ट है ना, ये है आपकी इंडियन एयरफोर्स की जोधपुर में रैली होने वाली है उसकी। और यहाँ पे मुझे जो स्टूडेंट्स ने बताया था कल जैसे आते ही लिस्ट, तो यहाँ पे हमें देखने को सबसे पहले मिला था। तो यहाँ पे और भी शायद मिल सकते हैं। अब आप देख सकते हैं सबसे पहले वन वन थ्री पे देखिएगा एम एस धोनी। अब एम एस धोनी कौन हो सकता है भले, और ये अजमेर से इसने फॉर्म फिलअप किया है। ये बिल्कुल भी के बाद में और भी आपको मिलेंगे, अभी यहाँ पर भी है, काफ़ी है जो इस प्रकार के स्टूडेंट हमें देखने को मिले हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे दे रखा है गाइस, आप चेक कर लेना अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने एकदम अच्छी तरीके से चेक करने की पूरी कोशिश की है, ठीक है।
एक लिस्ट में गुड मॉर्निंग, राहुल गांधी, ऐसे कुछ बहुत सारे नाम हैं।
तो देखिए गाइस, यहाँ पे वन नाइन फोर पे देखिएगा H S H S J S B S Jhunjhunu से इस कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया गया, आप देख सकते हैं वन नाइन फोर पे। और इसी प्रकार मिलेगा आपको वन जो यहाँ पे नाइन एट पे, ठीक है, वन नाइन एट और वन नाइन नाइन पे H M H G J J T Y Jhalawar से है, ठीक है, पापा की परी नरेंद्र मोदी जोधपुर से है। तो इस तरीके का ये काम नहीं करना चाहिए, तो इन पे कार्रवाई होनी चाहिए। इनके डॉक्यूमेंट वहाँ पे दिए गए हैं, तो इन्होंने डॉक्यूमेंट में क्या है कि इतने क्वालिटी में दिखते तो है नहीं अच्छे तरीके से, और कहीं से भी फर्जी डॉक्यूमेंट्स वैसे इसमें डाल दिए। लेकिन इसने ईमेल आईडी डाला है तो वो भी फर्जी हो सकती है, लेकिन उसमें मोबाइल नंबर लिंक है, तो इस तरीके से उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, दोबारा से ये ऐसे ना करें, ठीक है। हाँ चलो, रजिस्ट्रेशन करना था तो सही तरीके से रजिस्ट्रेशन करना चाहिए ना, ऐसे नहीं करना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके बिहार वाली लिस्ट में भी है, बुर्ज खलीफा या कुछ ऐसे वैसे टेंशन मत लीजिए। आप जो चाहें ट्विटर पर जब ट्रेंड करवाना चाहें तो हम पूरी तरीके से हमारे सभी व्यूअर्स से और हमारे जितने भी साथी तमाम जुड़े हुए हैं उनसे हम रिक्वेस्ट जरूर करेंगे। और आपके जो भी आप चलाना चाहते हैं ट्विटर पर ट्रेंड, तो उसके अंदर हम पूरी सहायता आपके साथ करेंगे। तो आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाकर, और वहाँ पर आपके लिए पूरी तरीके से सहायता की जाएगी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
इंडियन एयरफोर्स की ओर से जो ये लिस्टें जारी की, इसमें जो स्कैम हुआ है तो स्कैम के लिए इंडियन एयरफोर्स भी जिम्मेदार है, स्टूडेंट के साथ उन पर कार्रवाई तात्पर्य है। सभी स्टूडेंट ने जो भी कहा है उस तरीके से हमने आपको बता दिया है और किसी से इसमें छुपाने वाली कोई बात नहीं है। और जो कैंडिडेट्स कह रही है fake list है, fake list बिल्कुल भी नहीं है। लिस्ट तो इंडियन एयरफोर्स ने अपनी ओर से ही जारी की है अच्छी तरीके से सोच समझ कर, लेकिन इन्होंने जो इन्होंने है ना इसके ऊपर अच्छी तरीके से अमल नहीं किया है। जैसे आया परसेंटेज देखा, जिसका नाम भले ही कुछ भी हो कौन भी हो उसका नाम डाल दिया इसके अंदर, ठीक है। ये सिस्टम इन्होंने किया है, तो इनका सिस्टम ही बेकार है, क्योंकि उनको ये पता नहीं कि पापा की परी आएगी कहाँ से एग्जामिनेशन देने के लिए।